Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ छोटे बैंगन की एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूं जो आमतौर पे सभी बनाते हैं, लेकिन हम इस रेसिपी में एक ऐसी चीज़ शामिल करेंगे जिससे हमारे खाने का, हमारी जिस रेसिपी का, सब्ज़ी का टेस्ट दुगना हो जाएगा, यानी कि डबल हो जाएगा। तो आप इस स्टफ्ड बैंगन की रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी, आपके सारे घर वालों को बहुत पसंद आएगी और जो बैंगन नहीं खाते हैं वो भी बैंगन की सब्ज़ी आपसे मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बैंगन की ये रेसिपी बनाने के लिए ये देखिए मैंने लिए हैं बैंगन और ये मैंने लिए हैं 250 ग्राम्स। छोटे वाले बैंगन हैं, कच्चे हैं अंदर से। इसको पहले अच्छे से वॉश करना है। वॉश करने के बाद एक सूखे कपड़े से पोंछ लेना है, इसे ड्राई कर लेना है और उसके बाद हम इसको इस तरीके से चीरा लगाएंगे, इसमें कट लगाएंगे। एक हम इस तरीके से लगाएंगे और फिर हम एक क्रॉस कट लगा देंगे। तो इस तरीके से इसको काट करके अंदर से भी देख लेंगे कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है या हमारा जो बैंगन है वो सड़ा हुआ तो नहीं है। तो बस इस तरीके से कट लगाते हुए हम सारे बैंगन को काट करके तैयार कर लेंगे। सारे बैंगन को मैंने काट करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं हम इन्हें फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए एक छोटा चम्मच ऑयल कढ़ाई में गरम करेंगे। मैं इसे सरसों के ऑयल में बना रही हूँ। सरसों के ऑयल में इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। सरसों के ऑयल को पहले अच्छे से गर्म कर लेना है। जब ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें बैंगन फ्राई करने के लिए डाल देंगे। तो इस तरह से आपको एक एक करके बैंगन को ऑयल के अंदर डाल देना है। बाद हम इसमें वन फोर टीस्पून नमक डालेंगे और वन फोर्थ टीस्पून ही हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे जो बैंगन हैं इनमें एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट डेवलप होगा, यानी कि हमारे जो बैंगन हैं अंदर से खाने में फीके नहीं लगेंगे। तो नमक का टेस्ट यहाँ पे इसके अंदर बहुत अच्छी तरीके से आ जाएगा इस तरीके से फ्राई करने से। तो अब इसको फ्राई कर लेते हैं। थोड़ी देर हम इसे चलाएंगे, उसके बाद इसे ढक करके रखेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। तीन से चार मिनट एक साइड से पकने देंगे इसको और उसके बाद पलट के फिर हम इसको एक साइड से तीन से चार मिनट और पका लेंगे। तो बैंगन हमारे ऑलमोस्ट यहाँ पे कुक हो जाते हैं, लेकिन इसमें कसर रहती है, उसे हम ग्रेवी में पकाएंगे। तो बस एक बार इसको पलट के हम फिर से ढक के तीन चार मिनट के लिए रख देते हैं। बैंगन हमारे फ्राई हो चुके हैं। बैंगन को निकाल करके एक प्लेट में रख लेते हैं। बैंगन फ्राई हो चुके हैं। अब उसी कढ़ाई के अंदर हम थोड़ा सा ऑयल और ऐड करेंगे। अब हम इसके लिए ग्रेवी बनाएंगे। तो ग्रेवी के लिए हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल इसमें ऐड कर लेंगे और इसको अच्छी तरीके से फिर से गर्म कर लेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें थोड़े से साबुत गर्म मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने चार लौंग ली हैं, एक हरी इलायची ली है। इसके बाद एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डालना है। आधा छोटी चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे।
और एक हम इसमें बे लीफ यानी कि तेज़पत्ता लीफ हम इसमें ऐड कर लेंगे। सारे मसालों को थोड़ा सा हम क्रैकल होने देंगे और उसके बाद इसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके वो ऐड कर लेंगे। प्याज को हमें हल्का सा ब्राउन कर लेना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसको हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए इतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। प्याज हमारी ब्राउन हो गई है। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे एक छोटी चम्मच और इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने चॉपर में चला के क्रश कर लिया है। आप चाहें तो कद्दूकश कर लें या आप मिक्सी में चला के पेस्ट बना लें, जैसे भी आप डालना चाहें या काट करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे टमाटर ऐड करने के बाद एक बार चला देंगे और फिर इसमें हम थोड़े मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक हरी मिर्च भी मैं ऐड कर रही हूँ तोड़ करके। इसके बाद इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर एक छोटी चम्मच, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे, वन एंड हाफ टी स्पून यानी कि डेढ़ चम्मच हम इसमें धनिया का पाउडर डालेंगे। नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे और एक छोटी चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। तो ये मैंने एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डाला है, इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा सा इसमें टैंगी फ्लेवर आता है, खटास आ जाती है। नमक मैंने यहाँ पे टेस्ट के हिसाब से डाला है। नमक हमने पहले भी बैंगन में थोड़ा सा डाला था, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा कम नमक डालें। मैंने आधा छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें ढक करके पकने देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो से तीन मिनट के लिए मसालों को ढक करके पकाया लो मीडियम फ्लेम पे। मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको और पकाऊंगी जिससे ये सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और हमारी ग्रेवी एकदम अच्छे से बने। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया इसमें दो छोटे चम्मच पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें डालेंगे ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिसकी वजह से हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। ये है मूंगफली के दाने, जिसको मैंने थोड़ा सा रोस्ट करके छिलका हटा करके दरदरा सा पाउडर बना लिया है। आप चाहें तो बिल्कुल फाइन बना सकते हैं। मैंने थोड़ा दरदरा पाउडर बना करके यहाँ पर डाला है दो चम्मच के करीब। इससे हमारी सब्ज़ी का टेस्ट दो गुना बढ़ जाएगा, डबल हो जाएगा, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनेगी। और इसे डालने के बाद ढककर मैंने दो से तीन मिनट और पका लिया है। ये देखिए हमारी ग्रेवी एकदम अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ पर मैं एक कप भर के इसमें पानी डाल रही हूँ और अब हम इसमें ग्रेवी बनाएंगे। और हमारे बैंगन को हमें पकाना भी है, क्योंकि हमारे जो बैंगन हैं अभी पूरी तरह से पके नहीं हैं, तो उसके लिए हमने यहाँ पे इसलिए पानी ऐड किया है। तो अब बैंगन हम डाल देंगे ग्रेवी के अंदर।
तो बस अब इसको ढक करके पकाएंगे हम तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए और ढक करके पका लेंगे। तो तीन मिनट मैंने एक साइड से इसको पकने दिया है। आप पलट करके हम दूसरी साइड से भी बैंगन को अच्छी तरीके से पकने देंगे। एक बार अच्छे से पलट देंगे। बैंगन को हम ढक करके दो मिनट के लिए पकाएंगे और दो मिनट बाद ये हमारी सब्ज़ी रेडी है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसमें वन फोर टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाला है, क्योंकि हमने इसमें साबुत गरम मसाले भी डाले हैं तो इसलिए थोड़ा सा कम डालेंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस आती है सब्ज़ी में। तो सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी भी लगती है और देखने में अच्छी भी लगती है। मिक्स कर देंगे और ढक कर के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे इसे। दो से तीन मिनट मैंने इसे ढक कर के छोड़ दिया था। सब्ज़ी हमारी बन के बिल्कुल रेडी है। तो इस तरीके से आप भरवा बैंगन की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।